गर्मियों का सबसे हेल्दी और टेस्टी नाश्ता, जिसे आप पाँच मिनट में बना के रेडी कर सकते हैं और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होगा। मैं तो हमेशा बनाती हूँ क्योंकि ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और ये बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, पेट भी बहुत ठंडा रखता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है हरा धनिया, एक हरी मिर्च, थोड़ा सा मैंने इसमें डाला है शिमला मिर्च जिसे बारीक काट लिया है। इसे पीस लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक बर्तन लिया है, इसमें डाला है एक कप गेहूँ का आटा, दो चम्मच चावल का आटा, दही, दो चम्मच दही डाल लेना है क्योंकि गर्मियों के मौसम में दही खाना बहुत अच्छा होता है, ये पेट बहुत ठंडा रखता है। यहाँ पे आप डाल सकते हैं स्वाद अनुसार नमक, आप अपने स्वाद अनुसार डाल लें। जो धनिया हरी मिर्च मैंने पीस के रखा था वो भी इसके अंदर डाल दिया, थोड़ा सा पानी डाल दिया है। सारी चीजों को अच्छे से मिक्स करके एक बढ़िया सा घोल रेडी करेंगे, जो बहुत गाढ़ा नहीं होना चाहिए, बहुत पतला नहीं होना चाहिए। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक घोल रेडी करेंगे, लम्स नहीं रहना चाहिए इसके अंदर। तो बस इतना गाढ़ा घोल चाहिए हमें। अब जो इसके अंदर डालने वाले हैं वो इस बहुत सारी सब्जियाँ जो आप गर्मियों के मौसम में आपको जितनी सारी सब्जियाँ मिल जाए वो सारे इसके अंदर डाल दे। तो यहाँ पे मैंने एक टमाटर, एक शिमला मिर्च, प्याज, एक गाजर और इसमें डाला है थोड़ा सा खीरा जिसे कद्दूकस कर लिया था, और एक डाला है इसमें चुकंदर, उसे भी कद्दूकस करके ले लिया है। तो ये सारी सब्जियाँ बहुत हेल्दी होती है, पेट को बहुत ज्यादा ठंडा रखती है। तो ध्यान रखिए जो भी सब्जियाँ आपके पास हो जो आप डाल सकते हैं वो सारी सब्जियाँ इसके अंदर आप डाल सकते हैं। साथ में एक हरी मिर्च और एक प्याज जरूर डाल दीजिएगा, जिससे इसका स्वाद दोगुना हो जाएगा और आपको खाने में बहुत ज्यादा मजा आने वाला है, क्योंकि इसमें दही, चावल का आटा और बहुत सारी सब्जियाँ हैं। साथ में मैंने खीरा डाल दिया था, उससे भी इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। मैंने पहले भी ट्राई किया था, मुझे बहुत ज्यादा ये पसंद आता है सच में। सारी चीजों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है यहाँ पे और ये बढ़िया सा घोल हमारा रेडी हो चुका है। यहाँ पे आप पैन या कढ़ाई कुछ भी ले सकते हैं, किसी चीज में इसे पका सकते हैं। तो ये मैंने कढ़ाई ले लिया है, नॉन स्टिक की कढ़ाई है, इसमें घी या बटर में इसे पका सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे मेल्टेड घी लिया है, दो चम्मच इसमें घी डाल दिया है। कढ़ाई हमारा गर्म हो चुका है, चूल्हे का हीट मीडियम कर लेंगे और इसमें एक कलछी डालेंगे। बहुत पतला नहीं डालना है, बहुत मोटा नहीं डालना है, अच्छे से फैला देंगे चारों तरफ इसे।
ढक के मीडियम हीट पे इसे अच्छे से सेक लेना है। यहाँ पे मैंने ऊपर से थोड़ा सा जीरा डाल दिया। इससे क्या है, जब उल्टेंगे ना इसे तो दूसरी साइड से ये बहुत अच्छे से पक जाएगा और इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे ढक्कन लगा के इसे अच्छे से हमें सेक लेना है। तो एक साइड से देख सकते हैं बहुत अच्छे से सिक चुका है, दूसरे साइड से भी सेक लेंगे क्योंकि बहुत सारी सब्ज़ियाँ इसके अंदर जो गई है ना, उसे पक जाने के बाद उसका टेस्ट बहुत अच्छा इसके अंदर आता है। इसलिए हम दूसरे साइड से भी इसके इसको उलट के और थोड़ा सा घी और डालेंगे और अच्छे से सेक लेंगे ताकि ये बहुत अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितना बढ़िया से ये पक चुका है। और थोड़ी देर और इसे पका लेते हैं। तो इसी तरीके से मैंने बहुत अच्छे से इसे उलट पलट के अच्छे से घी डाल के बहुत अच्छा से बढ़िया से सेक लिया है। और देखने में ये बहुत बढ़िया दिख रहा है, बहुत सुंदर। खाने में ये है ही बहुत ज़्यादा टेस्टी। साथ में इसे बनाना इतना ज़्यादा आसान है कि कभी भी आपको अगर कुछ भी नहीं बनाने का मन करे, बहुत ज़्यादा जो झंझट वाला है वो तो इसे आप घर पे बना के रेडी कर सकते हैं। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा। मुझे पूरी उम्मीद है आप सभी को ये बहुत पसंद आएगी, खाना भी और बनाना भी। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर।